बीजेपी परत्याशी विनोध भ्याना के समर्थन में शहर की कई MC और बीजेपी कारेकरताओं ने जन संपर का भ्यान चलाया इस दोरान परवीन बंसल, धरमवी रतेरिया और चेर परसन प्रतिनिधी विनोध स्यानी ने कहा कि इस बार जिस तरह का समर्थन मिल रहा है वहे आस तक नहीं मिला उन्होंने कहा कि विनोध भ्याना की जीत के बाद शहर के विकास को रफ्तार मिलेगी मंडली चुनाव पर निकली है बीजेपी की, तो लोगों से कैसा रुजान मिल रहा है जब से इस परदेश में विधान सबा के चुनाव गोशिद हुए है तब से पूरी ही जंता में बड़ा उस्सा बना हुआ है और वो जल्द से जल्द इस बात के लिए उस्साहित है कि दुबारा बनो रलाल जी को इस कुर्सी पर मुख्यमंतर के तोर पे बिठा दे इतना बड़ा उस्सा मैंने अपने जीवन में राजनेती की जीवन में कभी देखा नहीं चाहिए युआ हो चाहिए कोई महिला हो चाहिए कोई विधार्थी हो चाहिए कोई गरानी हो चाहिए कोई वेपारी हो हर परकार का वर्ग किसान, कमेरा ये चाहरा आए कि हर्याना में एक बर पुन्याइड जिस परकार से नेंदर मुदी जी पुरे देश में और मनुदाल जी ने पूरे परदेश में काम किये हैं उसकी विकास के बिढ़ार अगले पांच वरसों तो बैती रहे इस उमीद के साथ इस शाशा में वो सब जुटे हुए है और चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी मतदान का दिन आए, कमल के फूल पर हम मोर लगाएं, उसका बटन दबाएं, बारी बहुत से कमल के फूल को जिताएं और मनोला जी को दुबारा मुख्यमनते बनाएं, इस बात का नहीं है, सहर में टेंडर कर दिया गया सपाई वहस्तागा, अब सहर बिलकुल सपाई वहस्ता दुरूस्त हो चुगी है सहर के अंदर, और यह रोजमर्रा की चीज़े हैं, यह काम चलता रहता है, इसमें काम में कोई किसी परकार की कोई दिक्कत नहीं है, ब्याना साब के आ सहर की तरफ से अपार समर्थन मिल रहा है, लोग तो 21 तारिक की बाट देख रहे हैं, चुनाओ कमल के फूल पर महर लगाने के लिए भाई विनोद ब्याना को 50 जार से भी उपर बोटों के जिताने के लिए इसकी इंतजार कर रहे हैं